Hello everyone, welcome to civil aspirant YouTube channel. फिर से मैं हाजिर हूँ एक बेहतरीन वीडियो के साथ में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बेहतरीन बॉलीवुड मूवीज़ के बारे में जानकारी दूंगा। मैं आपसे ये बात तो नहीं करूंगा कि इन मूवीज़ को देखने के बाद में आप एक IAS ऑफिसर बन जाएंगे या फिर आप एक आईपीएस ऑफिसर बन जाएंगे। जैसा कि बहुत से यूट्यूब चैनलों के ऊपर मैं देख रहा हूँ जो आपसे झूठे वादे करते हैं, मूवीज़ को देखने के बाद में कोई भी व्यक्ति ऑफिसर नहीं बन सकता, ये मैं बात आपको पहले ही बोल दूँ। लेकिन यकीन मानिए, अगर आप इन सारी मूवीज़ को देखते हैं तो आपकी सोच इस समाज के प्रति बदल जाएगी, आपका नज़रिया इस समाज के प्रति बदल जाएगा और जिस नज़रिए से इस समाज को आप देखते हैं आपकी सोच पूर्ण रूप से बदल जाएगी। सो दोस्तों, बिना वक्त को जाए किए हुए चलते इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। सो दोस्तों, पहले नंबर पर मैं जिस मूवी का नाम लेने वाला हूँ वो है न्यूटन। आईएमडीबी की 7.8 की रेटिंग के साथ में इस मूवी ने ऑस्कर के लिए अपना नाम रखा था। ऑस्कर के साथ में इसने 22 अदर अवार्ड को भी जीता था। इसके अंदर आपको लेजेंडरी एक्टर राजकुमार राव और पंकज त्रिपाठी की बेहतरीन अदाकारी देखने को मिल जाएगी। इस मूवी के अंदर आपको नक्सल राइट एरिया के बारे में जानकारी दी जाती है। समाज का वो ऐसा तबका जिसके बारे में आमतौर पर व्यक्ति सुनता नहीं है, समझता नहीं है और उसके ऊपर अपनी टिप्पणी जरूर कर देता है। दोस्तों, इस समाज के उस तबके के ऊपर बनी मूवी है। आमतौर पर कोई भी डायरेक्टर शायद सोचता भी नहीं होगा कि इसके ऊपर भी इसके ऊपर भी मूवी बनानी चाहिए। एक ऐसी मूवी है जिसको हर हर UPSC Aspirant को देखनी चाहिए। इस मूवी के अंदर आपको जब देखेंगे तब आप पाएंगे कि डेमोक्रेसी का असल में मीनिंग क्या होता है, डेमोक्रेसी का नक्सल राइट एरिया में क्या मीनिंग होता है। एक पोलिंग बूथ ऑफिसर जो कि एक नक्सल राइट एरिया के अंदर जाता है और वहाँ पे डेमोक्रेसी को करवाता है, वहाँ पे वोटिंग को करवाता है और काफ़ी ज़्यादा शानदार तरीके से ये मूवी वहाँ पे दिखाई जाती है। दोस्तों, इस मूवी को देखने के बाद में आपका नज़रिया समाज के प्रति डेफिनेटली बदल जाएगा। दोस्तों, अगले स्तर पर मैं जिस मूवी का नाम लेने वाला हूँ वो है मसान। 2015 में आईएमडीबी की 8.2 की रेटिंग के साथ में ये रिलीज होती हैं। आईएमडीबी की 8.2 की रेटिंग के साथ में ये मूवी करीब 28 अदर अवार्ड को भी जीतती हैं। इसके अंदर आपको विक्की कौशल जैसे बेहतरीन एक्टर की अदाकारी देखने को मिल जाएगी। साथ में आपको श्वेता त्रिपाठी, जिनकी एक्टिंग आपने मिर्जापुर में जरूर देखी होगी, का रोल आपने गजगामिनी गुप्ता के नाम से देखा था, उनकी आपको बेहतरीन एक्टिंग देखने को मिल जाएगी। गंगा के घाट पर बने मसान के ऊपर बनी एक मूवी है। इसके अंदर चार व्यक्तियों की ज़िंदगी को दिखाया जाता है, पुलिस का हरासमेंट दिखाया जाता है, दिखाया जाता है कि गरीब तबके की ज़िंदगी कैसी होती है, मिडिल क्लास फैमिली की ज़िंदगी कैसी होती है। आमतौर पर आप जो मूवियाँ देखते हैं स्टूडेंट ऑफ द ईयर जैसी, जिसके अंदर आपको एक बेहतरीन कॉलेज की ज़िंदगी दिखाई जाती है, लेकिन असल में मिडिल क्लास फैमिली की ज़िंदगी ऐसी होती नहीं है। मिडिल क्लास फैमिली किस हिसाब से चलता है, उसकी ज़िंदगी क्या होती है, अगर आपको वो समझना है तो मसान मूवी को जरूर देखिएगा। बहुत शानदार एक्टिंग के साथ में, बहुत शानदार अदाकारी, बहुत शानदार वहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिखाया जाता है वरुण ग्रोवर का। वरुण ग्रोवर की राइटिंग इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। साथ में आपको धीमे धीमे पोएट्री सुनने को मिलेगी दुष्यंत कुमार की। दुष्यंत कुमार का नाम आपने जरूर सुना होगा।
दोस्तों एक क्रांतिकारी पोइट है, इनकी आपको अब इसके अंदर आपको पोइट्री सुनने को मिलेगी। और दुष्यंत कुमार के एक पोइट्री का गाना तो किसी रेल से चलती है और मैं किसी पुल सा थर थराता हूँ जैसा बेहतरीन गाना इस मूवी के अंदर आपको सुनने को मिल जाएगा। सो दोस्तों जाइए और इस मूवी को जरूर देखिएगा। अगले स्तर पर मैं जिस मूवी का नाम लेने वाला हूं वो है लंच बॉक्स। दोस्तों ये मूवी जिस समय रिलीज होती है तभी अपना बाफ्टा अवार्ड के लिए भी अपना नाम रखती है। बाफ्टा अवार्ड के साथ में ये मूवी 28 अदर अवार्ड के लिए भी अपना नाम रखती हैं। दोस्तों ये मूवी उस समय की बहुत ज़्यादा सुपर डुपर हिट मूवी थी, पर अफसोस की बात यह है कि आमतौर पर व्यक्ति ऐसे मूवी को देखते नहीं है, क्योंकि इस मूवी के अंदर आपको समाज के ऐसे इशुओं को उठाती हुई मूवियाँ होती हैं जो मूवियाँ काफ़ी धीमी गति से चलती हैं। इसके अंदर आपको एक्शन सीन देखने को नहीं मिलता है, इसके अंदर आपको कोई भी रोमांटिक सीन देखने को नहीं मिलता है, कहीं पर भी आपको फनी सीन देखने को नहीं मिलता है। बहुत धीमी गति से मूवी चलती है और मेरा मानना है कि इस मूवी को देखने के लिए आपकी मैच्योरिटी काफ़ी ज़्यादा हाई होनी चाहिए, अदरवाइज आप इस मूवी को झेल ही नहीं पाएंगे, इस मूवी को आप समझ ही नहीं पाएंगे। ये मूवी कब स्टार्ट होती है, कब खत्म होती है, आपको पता ही नहीं चलेगा, खत्म होने के बाद में भी पता नहीं चलेगा। एक ऐसी ज़िंदगी, एक ऐसी एकांतवाद की ज़िंदगी जिसके अंदर आपके पास में सब कुछ है, सब कुछ होते हुए भी आपके पास में कुछ नहीं है, इसके ऊपर बनी एक मूवी है। बहुत ज़्यादा फिलोसॉफिकल मैंने बात बोल दी है, लेकिन सही में ज़िंदगी अपनी ऐसी है जिसके अंदर एकांतवाद इंसान को घेरे हुए हैं और चारों ओर से व्यक्ति को समझ भी नहीं आ रहा है कि वो क्या कर रहा है। इसके ऊपर बनी एक मूवी है, एकांतवाद के ऊपर बनी बहुत शानदार मूवी है। इस मूवी को आप जरूर देखिएगा और अगर आप इस मूवी को देखते हैं और अगर आपको इसका सारांश समझ में नहीं आता है तो एक कमेंट कर देना। मैं नेक्स्ट टाइम इसके ऊपर एक वीडियो सेपरेट बनाऊंगा कि लंच बॉक्स मूवी एक UPSC Aspirant को क्यों देखनी चाहिए और क्या रोल है इसका आपके लाइफ में। सो दोस्तों इस मूवी को जरूर देखिएगा। अगले स्तर पर मैं जिस मूवी का नाम लेने वाला हूं वो है आर्टिकल 15। IMDb की 8.2 की रेटिंग के साथ में ये मूवी आयुष्मान खुराना की एक्टिंग के साथ में आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर आपको आयुष्मान खुराना की IPS के रूप में एक बेहतरीन एक्टिंग देखने को मिलेगी। इसके अंदर दिखाया जाता है कि आरक्षण की आज भी हमारे समाज में कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। ये मूवी एक रियल स्टोरी के ऊपर बनी मूवी है जिसके अंदर यूपी की दो लड़कियाँ जो को जो कि अपने दिहाड़ी की दो रुपये की मजदूरी की एक्स्ट्रा मांग करती हैं और इसके ऊपर उनके साथ में कितना शोषण होता है, उनके साथ में बलात्कार होता है, रेप होता है और इसके ऊपर एक बनी बहुत ज़्यादा शानदार मूवी है। जब आ, समाज के अंदर मैं आजकल देखता हूँ, आजकल के जो युवा लोग हैं जिनकी सोच काफ़ी ज़्यादा मुझे नीचे दिखाई जाती हैं, काफ़ी नीचे दिखती हैं, वे लोग जब आरक्षण के ऊपर बात आती है तो बोलते हैं कि आरक्षण गलत है। दोस्तों इस मूवी को आप देखिएगा उसके बाद में आप आपकी सोच को रखिएगा कि आरक्षण आज इस हिसाब से सही है या फिर गलत है। आपको पता चल जाएगा कि आरक्षण की आज उतनी ही ज़रूरत है जितनी पहले थी, क्योंकि आज हम जिस समाज में हम रह रहे हैं ज़रूरी तो नहीं है कि हर व्यक्ति उसी समाज में रह रहा है और आरक्षण की आज भी ज़रूरत है। सो दोस्तों इस मूवी को आप जरूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा शानदार तरीके से इस मूवी के अंदर एक्टिंग आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगले स्तर पे मैं जिस मूवी का नाम लेने वाला हूं वो है आरक्षण। मूवी का नाम ही आरक्षण है। इसके अंदर आपको अमिताभ बच्चन की बहुत ज़्यादा शानदार एक्टिंग देखने को मिल जाएगी, साथ में आपको सैफ अली खान की भी एक्टिंग देखने को मिल जाएगी। आरक्षण सुप्रीम कोर्ट का एक, एक ऐसा डिसीजन जिसके अंदर ओबीसी वर्ग को आरक्षण दिया जाता है, एसटी एससी के ऊपर भी बहुत ज़्यादा उस समय विरोध भी होता है। उस समय की उस समय की घटना के ऊपर बनी हुई मूवी है। ये रियल स्टोरी पे बनी हुई नहीं है, पूरी काल्पनिक घटना है। लेकिन इस मूवी को देखते हुए आप समझ पाएंगे कि हमारा एजुकेशन सिस्टम कितना ज़्यादा वीक है और एजुकेशन सिस्टम को किस हिसाब से लोगों ने धंधा बना दिया है। इसके तरह की एक और भी मूवी है चॉक एंड डस्टर। इस मूवी को भी आप देख सकते हैं। इसके अंदर आपको जूही चावला की बहुत ज़्यादा शानदार एक्टिंग देखने को मिल जाएगी।
एजुकेशन सिस्टम का क्या रोल है, एजुकेशन सिस्टम को एक एजुकेशन की तरह ना और एक बिजनेस की तरह कितना लोग देख रहे हैं, आप आराम से इस मूवी को देखने के बाद में समझ पाएंगे। यकीन मानिए इन दोनों मूवी को देखने के बाद में आपका समाज के प्रति नज़रिया तो बदलेगा, साथ में एजुकेशन सिस्टम को सुधारने के प्रति आपका रुझान भी दिखेगा। दोस्तों ये दोनों मूवी मैंने आपको दिखाई एजुकेशन सिस्टम के प्रति। एक मूवी मैं आपको और दिखाऊंगा, वो है राजी। दोस्तों इस मूवी को आप जरूर देखिएगा, ये मेघना गुलजार के द्वारा डायरेक्ट की जाती हैं। इसके अंदर एक रियल स्टोरी पर बनी मूवी है। इस मूवी के अंदर आपको मेघना गुलजार के द्वारा डायरेक्ट की गई मूवी, आलिया भट्ट के द्वारा एक्टिंग की जाती है। बहुत ज़्यादा शानदार मूवी है, रियल स्टोरी पर बनी हुई मूवी है। इस मूवी को आप जरूर देखिएगा। दोस्तों इस मूवी के अंदर में, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जितनी भी मूवियाँ दिखाई हैं, यकीन मानिए इन मूवी को जब आप देखेंगे तो आपकी सोच बदल जाएगी। साथ में कुछ एक मूवियाँ मैं आपको फास्ट में बता देता हूँ। तारे ज़मीं पर, थ्री इडियट, ये दो मूवियाँ ऐसी है जिनको देखने के बाद में भी आपकी सोच बदल जाएगी, तो इनको भी आप जरूर देखिएगा। और साथ में अगर आप एक वेब सीरीज़ को देखना चाहें तो आप पंचायत वेब सीरीज़ को देख सकते हैं। पंचायत वेब सीरीज़ भी बहुत ज़्यादा शानदार है, जीतू कुमार के द्वारा इसके अंदर एक्टिंग की जाती है, बहुत ज़्यादा शानदार वेब सीरीज है, इसको भी आप देख सकते हैं। दोस्तों अभी तक मैंने आपको जितनी भी मूवियाँ दिखाई है, जितने भी एक दो वेब सीरीज़ का भी नाम बताया है, वो सारी ऐसी वेब सीरीज है जो कि बहुत ज़्यादा धीमी गति से चलती है। इसके अंदर आपको कहीं पर भी एक्शन सीन देखने को नहीं मिलेगा, कहीं पर भी आपको शानदार गाना देखने को नहीं मिलेगा जो कि सुपर डुपर हिट हुआ उसमें का, कहीं पर भी आपको रोमांटिक सीन देखने, देखने को नहीं मिलेगा, आपको कहीं पे कॉमेडी सीन भी देखने को नहीं मिलेगा। बहुत धीमी गति से चलने वाली मूवियाँ हैं। इन मूवी को देखते वक्त आपको ऐसा लगेगा कि आप मूवी को देख रहे हैं या फिर कुछ समझ रहे हैं, किसी ऐसे को, किसी लेसन को देख रहे हैं, ऐसा आपको फील होगा। लेकिन दोस्तों इन मूवी को जरूर देखिएगा। अब बात आती है कुछ ऐसे स्टूडेंट की जो मुझे कमेंट करेंगे शादी में ज़रूर आना मूवी का अपना नाम नहीं लिया, इसका मतलब तो ये वीडियो अधूरा है। लेकिन दोस्तों मैं आपके एक डाउट को क्लियर कर देता हूँ, शादी में जरूर आना मूवी को देखने के बाद में कोई भी व्यक्ति IAS ऑफिसर तो नहीं बन सकता, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि शादी में जरूर आना मूवी एक तरह की काल्पनिक घटना है जिसको अंदर कुछ भी रियलिटी नहीं है, कहीं पर भी आपको लॉजिक नहीं दिखेगा। एक ऐसे मूवी जिसको देखने के बाद में आप कुछ भी सीखेंगे नहीं सिवाय बदले के, कि आपकी, आपके प्रेमिका ने आपके साथ में धोखा किया, आप ठुकरा के मेरा प्यार, आप उसका इंतकाम लेंगे। इतना ईजी है क्या? इतना ईजी है कि आपने प्रेम कर लिया, प्रेम के बाद में आप उसको धोखा मिल गया, धोखे के बाद में आप उसको बदला लेंगे IAS ऑफिसर बन के। अगर आशिकी करने से, आशिकी में धोखे खाने से अगर IAS ऑफिसर बन जाते ना, तो आपको हर कोने के अंदर, हर गली के अंदर एक IAS ऑफिसर तो जरूर देखने को मिलता, और आपके सारे कॉलेज के जितने भी दोस्त हैं ना, उसके अंदर से मैक्सिमम लोग IAS और आईपीएस ऑफिसर होते हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है। सो दोस्तों रियलिटी के अंदर जिए, मूवियों के अंदर ना जिए, और ऐसी मूवियों को देखिए जिससे आपकी सोच बदले। सो दोस्तों इसी नोट के साथ में मैं इस वीडियो को ख़त्म करूंगा। साथ में एक, एक बात मैं आप भूल गया साथ में बताने, एस्पिरेंट वेब सीरीज, मैंने एस्पिरेंट का नाम नहीं लिया। दोस्तों एस्पिरेंट वेब सीरीज भी बहुत ज़्यादा शानदार वेब सीरीज है, इसको आप देख सकते हैं। लेकिन मेरा ये मानना है कि इस मूवी को, इस एस्पिरेंट वेब सीरीज को देखने के बाद में आप यूपीएससी एग्जाम को तो समझ पाएंगे, पर अपनी सोच को नहीं बदल पाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आपका क्या ओपिनियन है वो जरूर दिखाएगा। एस्पिरेंट वेब सीरीज काफ़ी ज़्यादा शानदार है, इसको भी आप देख सकते हैं। सो दोस्तों मुझे लगता है कि मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो एक लाइक और कमेंट तो आपका बनता है। दोस्तों ऐसे ही बेहतरीन वीडियो के साथ में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ साथ में पढ़ते भी रहिए। फिर ऐसे वीडियो के साथ में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।